तो दोस्तों मेरे पास यहाँ पे है safepal का वॉलेट, राइट। और मैंने इसके ऊपर वीडियो किया था एक कुछ टाइम पहले, उसका भी लिंक वैसे नीचे छोड़ दूंगा, बट इसका अनबॉक्सिंग और मैंने वीडियो किया था। एंड एक क्वेश्चन जो मेरे पास दो तीन बार आ गया है, एंड उसके अलावा वैसे भी Twitter वगैरह पे भी आया है, इज़ कि यार अगर safepal वाले भाग गए या बैंकरप्ट हो गए तो मेरे क्रिप्टो का क्या होगा। सेम क्वेश्चन मुझे लेजर के लिए भी आया है और metamask के लिए भी आया है। तो I thought एक क्लैरिफिकेशन वीडियो दोबारा इस पे बनता है। मैंने इस टॉपिक पे पहले बात की है, बट जस्ट because मैं वो क्वेश्चन दोबारा देख रहा हूँ यहाँ पे मल्टीपल टाइम्स, I thought एक क्यों ना वीडियो बनाया जाए। तो इसमें दोस्तों सबसे पहले एक चीज़ जो हमें रियलाइज़ करनी है वो ये होगी कि हमारा वॉलेट काम कैसे करता है, राइट। जो क्रिप्टो वॉलेट्स होते हैं ना, वो हमारा जो टिपिकल जेब में रखने वाला हमारा वॉलेट होता है ना, उससे थोड़ा अलग होता है। जेब में रखने वाले वॉलेट में क्या करते हैं, मैं जेब में रखने वाला हूँ, मेरे को सौ रुपये है मेरे पास, मैं सौ रुपये उसके अंदर डालता हूँ और मेरे जेब में डाल देता हूँ, राइट। अब पॉइंट इज़ कि मेरा जो पैसा है वो मेरे वॉलेट में, मेरी जेब में है। क्रिप्टो वॉलेट्स इस तरह से काम नहीं करते। क्रिप्टो वॉलेट्स में क्या होता है, क्रिप्टो वॉलेट्स में जो आपका पैसा है वो वॉलेट में तो होता ही नहीं है। आपका पैसा जो है ऑन चेन रहता है, Blockchain के ऊपर रहता है, राइट। क्योंकि क्या है, अपन Blockchain से इंटरेक्ट कर रहे हैं, तो Blockchain में भी लेजर कैसे काम करता है दोस्तों। Blockchain में अपन दुकान वालों से जब पैसा लेते हैं तो हम सौ रुपये देते हैं, वो हमें कुछ माइनस करके आंसर दे देता है। Blockchain क्या है दोस्तों, Blockchain एक लेजर है, यानी एक खाता बुक है, खाता वही जिसको बोलते हैं या खाता बही बोलते हैं जिसको। तो उसकी वजह से जो भी कॉइन्स हैं उसकी किसने कितना किसको भेजा और किसका बैलेंस अब उस हिसाब से कितना होना चाहिए, उसका एक वो खाता रखता है, किसने भेजा का खाता रखता है मेनली। अब मेरे एड्रेस में जो मेरा Blockchain का एड्रेस है, जो मैं जब ये वॉलेट का एड्रेस बनाता हूँ उसमें कितना पैसा मैं है, ऐसा नहीं होता Blockchain के ऊपर भी। उसमें ये होता है कि कितना पैसा शिवम खर्चा कर सकता है, कितना बिटकॉइन शिवम खर्चा कर सकता है। वो जो स्टेट है या जो जो वो नंबर है वो इस तरीके से लिखे जाते हैं, आप ऐसा समझ लीजिए अगर मैं सिंपल भाषा में आपको बताना चाहूँ। इसका मतलब ये हुआ कि एक्चुअली वो कॉइन Blockchain पे भी अगर पड़े हैं तो टेक्निकली वो Blockchain पे पड़े नहीं है, Blockchain पे एक लेजर पड़ा है। अब इसका क्या मतलब है, इसका मतलब ये है दोस्तों कि पहली बात, इसका मतलब हमारे वॉलेट में किसी भी तरीके का कॉइन नहीं आता और ना ही कभी आएगा। हमारे वॉलेट में हमारा एक आप समझ लीजिए पासवर्ड है, वो अगर चेन पे पड़ा है शिवम का अकाउंट, उसको एक्सेस कैसे करना है उसका एक पासवर्ड देने का तरीका है जो मेरे वॉलेट में होता है, जिसको हम प्राइवेट की बोल देते हैं। सो public की होती है जो एड्रेस हम दोस्तों को देते हैं, भाई ये ले मेरे को एक इथीरियम भेज दे। वो भी क्या दिन होंगे जब हम ऐसा मांगेंगे एक इथीरियम दे दे, बट चलो पॉइंट वन इथीरियम या पॉइंट जीरो वन इथीरियम है भाई भेज दे मेरे को, राइट। तो उस केस में यहाँ पे वो मैं पब्लिक एड्रेस लोगों को दे देता हूँ, बट अब वो मुझे भेज देगा। अब मान लो किसी ने मेरे से मांग ली, जब मुझे किसी को वो उस किसी के वॉलेट में वो कॉइन्स ऐड करवाने हैं या वन इथीरियम ऐड करवाना है या वन इथीरियम का काउंट ऐड करवाना है, तो मुझे मेरी प्राइवेट की से उस ट्रांजैक्शन को साइन करना पड़ेगा। वो साइन का करने का काम जो है वो ये वॉलेट करता है। इस वॉलेट में मेरी प्राइवेट की होती है। सो, इसका मतलब क्या हुआ, अब मैंने इतना सारा आपको दो तीन मिनट आपके ले लिए यहाँ पे, क्यों लिए? वो इसलिए बिकॉज इस सब का एक सिंपल मतलब ये है कि ये वॉलेट की कंपनी नहीं कंट्रोल करती आपके कॉइन्स को। उसमें थोड़ा सा एक एक कैवियाट है, एक थोड़ी सी इंटरेस्टिंग पॉइंट है जो मैं आपको बताऊंगा। मोटा मोटा नहीं करती कंट्रोल, बट कर सकती है। सो, अब क्या होगा, मान लीजिए safepal bankrupt हो जाता है या भाग जाते हैं या लेजर वाले भाग जाते हैं, वॉट एवर द केस, आपके पास आपका 24 वर्ड का एक सीड फ्रेज होना चाहिए जब आपने वॉलेट बनाया था। 12 वर्ड्स वाला कभी मत बनाएं। आ, अगर मेटामास्क की बात कर रहे हैं तो वहाँ पे 12 वर्ड्स का ऑप्शन है, बट उसके अलावा हार्डवेयर वॉलेट्स में कभी भी 12 वर्ड्स का मत बनाएं, 24 का ही बनाएं, बहुत ज़्यादा सिक्योर होता है रिलेटिवली, कि कोई जो हैकर है वो ब्रूट फोर्स एक अटैक बोलते हैं, उससे यहाँ पे इसमें मस्ती नहीं कर सकता। So let's say that happens, आपने 24 वर्ड का बना लिया, आपका वो सीड फ्रेज लें और आप उससे Blockchain में एक दूसरा वॉलेट में कहीं पे भी इंपोर्ट करें उसको और अपना पैसा वहां से मूव कर लें। अब यही 24 वर्ड्स का जो सीड फ्रेज होगा, आप उसको, अगर आपने वो safepal wallet में बनाया है, आप उसको किसी लेजर में भी इंपोर्ट कर सकते हैं, आप उसको किसी और वॉलेट में भी इंपोर्ट कर सकते हैं, किसी तरीके के सॉफ्टवेयर वॉलेट में भी आप उसको बाकायदा इंपोर्ट कर सकते हैं। इंपोर्ट करें, अपने पैसे को नए किसी वॉलेट में डाल लें, इसके अंदर जो आपने वॉलेट बनाया था उससे हटा ले। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, एक तरफ मैंने आपको बोल दिया कि ये कंपनी कंट्रोल नहीं करती इस चीज़ को, दूसरी तरफ मैं बोल रहा हूँ कि अगर ऐसा हुआ तो पैसा इमीडिएटली मूव कर ले। उसका रीज़न बहुत सिंपल है दोस्तों, अगर आपके पास ये डिवाइस है और वो कंपनी बैंकरप्ट हो रही है, भाग रही है या कुछ बड़ा हैक हो जाता है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको इसका फर्मवेयर अपडेट नहीं करना है। एक बड़ा हैक, दो तरीके के हैक हो सकते हैं विद दीज वॉलेट्स. एक, इसकी बनी बनाई जो सिक्योरिटी चिप है, एंड दो तरीके के मतलब आपकी जेब, आपके पास जब सेफ वॉलेट आपकी जेब में आ गया है, राइट, रास्ते में किसी ने कुछ गड़बड़ कर दी वो नहीं कह रहा हूँ, आपके पास आ गया, आपने वॉलेट बना लिया। अब दो ही तरीका है यहाँ पे ये हैक होने का, बड़ा बड़ा ऑनलाइन, राइट, अगर कोई अब सर पे मुक्का मार के आपसे छीनने की कोशिश करे, जिसको फाइव डॉलर रेंच अटैक भी बोलते हैं, वो नहीं, यहाँ दूसरा बात कर रहा हूँ। तो कैसे हो सकता है, या तो यहाँ पे कोई इसके, मेरा जो सीड फ्रेज है मेरे से किसी तरीके से ले ले, दूसरा है इसमें एक फर्मवेयर अपडेट, यानी कि इसका सॉफ्टवेयर अपडेट जो सिर्फ कंपनी की तरफ से आ, ओ sorry my bad, software update जो कंपनी की तरफ से आ सकता है वो यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज हो जाए। और दूसरा वाला जो तरीका मैं बोल रहा था वो ये था कि इसका बना बनाया जो सिस्टम है वही, उसी में एक वल्नरेबिलिटी मिल जाए बहुत बड़ी, राइट, कि कुछ अपडेट करने की जरूरत नहीं है, बट safepal के सारे वॉलेट अब हैक हो सकते हैं। ऐसा होता है ना, अभी आप विनरार का आप न्यूज़ देख रहे होगे, विनरार जो सॉफ्टवेयर है ना अपन कंप्यूटर में चीज़ों को एक्सट्रैक्ट करने के लिए यूज़ करते हैं, उसकी बहुत बड़ी वल्नरेबिलिटी निकली थी अभी अगस्त में 2023 में। एंड हो जाता है कभी कभी ऐसा, तो या तो वो निकल जाएगा या फर्मवेयर ही फॉल्टी आ गया, जिसको लेके लेजर के लेजर को लेके काफ़ी लोगों को अभी कुछ महीना पहले कंसर्न था, राइट। तो वहाँ पे प्रॉब्लम हो सकती है आपका वॉलेट हैक होने की। जब वो company Bankrupt हो रही है या उस कंपनी पे एक बड़ा हैक हुआ है, तो यहाँ पे एक पॉसिबिलिटी हो जाती है कि या तो वो वल्नरेबिलिटी एक्सपोज हुई है या वो केस हो सकता है, तो आपको पहले देखना पड़ेगा क्या हुआ है, या ये हो सकता है कि फर्मवेयर अपडेट उन्होंने नया भेज दिया, अब वो नए फर्मवेयर अपडेट में चीज़ें गड़बड़ा सकती हैं, आपकी प्राइवेट कीज एक्सट्रैक्ट हो सकती हैं, यानी कि आपके नाम से कोई भी टाइम जो है ट्रांजैक्शन को साइन कर सकता है, वहां पे आपका पैसा लॉस होने का चांस है। तो ऐसे केस में पहली चीज़ तो आपको ऐसा करना है, आपको अपना वॉलेट अपडेट उस टाइम पे अगर ऐसा होता है तो नहीं करना है, अदरवाइज फर्मवेयर अपडेट रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है नॉर्मली सिक्योरिटी पर्पसेस के लिए, क्योंकि फर्मवेयर में सिक्योरिटी अपडेट्स रेगुलरली आते रहते हैं ताकि जो मैं वल्नरेबिलिटी की बात कर रहा था वो ना पकड़ी जाए, राइट। सो अदरवाइज आपको करते रहना है। बट अगर उस कंपनी में कुछ बहुत बड़ी गड़बड़ होती है, कुछ ऐसा हादसा न्यूज़ आपको समझ में आती है, दिखता है मार्केट में या न्यूज़ चैनल्स पे, Twitter वगैरह पे कि यार ये वॉलेट की कंपनी का ये चक्कर पड़ गया है, at that moment firmware update नहीं करना है, आपका जो 24 वर्ड्स है उसको लेना है, दूसरी जगह डालना है, कर लेना है। अब मैं ये सब क्यों बता रहा हूँ, क्या मैं ये बोल रहा हूँ कि safepal हैक हो जाएगा, आप भग जाएंगे, बैंकरप्ट हो जाएंगे? safepal बाइनेंस से बैक्ड है, although this is not the best wallet, ये एक बजट वॉलेट है बट ये बेस्ट वॉलेट नहीं है। बेस्ट तो होता है ओपन सोर्स, जिसका कोड ओपन है, पूरी दुनिया में कोई भी देख सकता है कि ये वॉलेट के अंदर क्या चल रहा है, वो है ट्रेजर। ट्रेजर है महंगा, लेजर भी है महंगा, तो अगर आप बजट के साथ उसमें डील कर रहे हैं कि यार हाँ मेरा बजट सिर्फ safepal जितना है, तो then fine आप safepal ही लें, बट safepal बुरा वॉलेट नहीं है, it's not the best but बुरा नहीं है। अब पॉइंट आता है कि क्या इसका मतलब है ये भागेगा नहीं? ये तो आपको पता है दुनिया में किसी भी चीज़ की गारंटी नहीं होती, अपने को हर तरफ से तैयार रहना है। अपने को अच्छी चीज़ होएगी तो तैयार रहना है, अगर बुरी चीज़ की कोई पॉसिबिलिटी है उसके लिए भी तैयार रहना है। अब वो बुरी चीज़ की पॉसिबिलिटी ये है कि बाई चांस हैक हो गया, बैंकरप्ट हो गया, भाग लिया, उसके लिए भी हमें तैयार रहना है, मेटामास्क के लिए भी तैयार रहना है, ट्रस्ट वॉलेट के लिए भी तैयार रहना है, लेजर के लिए भी तैयार रहना है और ट्रेजर के लिए भी तैयार रहना है। कोई भी वॉलेट आप यूज़ कर रहे हैं आपको तैयार रहना है कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गड़बड़ हो सकता है। बैंक के ऐप्स में भी सेम चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, हर चीज़ में आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि कहीं कुछ भी गड़बड़ हो सकती है और हर गड़बड़ वाले सिनेरियो के लिए आपको पहले ही तैयार रहना है। तो जो मैंने आपको 24 वर्ड का सीड फ्रेज है उसको आप स्टील प्लेट पे सेव करके रखें, क्रिप्टो कैप्सूल में सेव करें, वो आपके ऊपर है, बट उसको सेव करके रखें। बाय चांस कभी कुछ ऐसा हो जाता है तो this is what you have to do. अब दूसरा क्वेश्चन इसी के पैरेलल में आता है कि मेरी मशीन टूट गई तो क्या होगा। आहा, अब आपको समझ में आ गया होगा जो 24 वर्ड्स आपके पास है, आपकी मशीन टूट जाए, ट्रक के नीचे आ जाए, टैंक के नीचे आ जाए, पानी में डूब जाए, जो भी है, आप फिर भी उसको वो 24 वर्ड्स से अपने वॉलेट को एक्सेस कर सकते हैं, बिकॉज वो 24 words is going to make your private key जो कि आपका पासवर्ड है सारे ट्रांजैक्शंस का। सो दैट इज़ व्हाट जो है आप चीज़ है जो आपको दिमाग में रखना है। This is what you have to keep in mind कि हैक, बैंकरप्ट और ये सारी चीज़ों में ये फैक्टर्स आ जाते हैं। तो आई होप इस वीडियो में कुछ क्लैरिटी आपको मिला होगा। आपका जो क्वेश्चन था वो यहाँ पे मैंने उसका आंसर दे दिया है। लिंक अगर आप परचेज करना चाहते हैं safepal या कोई वॉलेट, अगेन नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ब्रिक स्ट्रीट का लिंक है, which is one of the reputed sellers in the Indian market as well. तो दोस्तों दैट्स ऑल फॉर आज का वीडियो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।